जोङए सब्ट तो सावज आप का फिर से अपके आज değer साना स्रेंगा को पार्विंग सदोस्तो वारष दुस्तो एंगे मोसल को त्रेंड़ करेंगे हमारी वर्कवाट में और दोस्तो होना बहर्त करेंगे और दोस्तो है खेंगे ज़लो डीकैन श्टाटेट जो स्बसे पहले हम करेंगे वार्म अप में अपने हैंड़्स को क्लोकवाइस और एंटी-क्लोकवाइस डारेक्षन में घूमाएए इससे आपकी छोल्डर की मसल्स से वो वरक आउट करने के लिए रेडि हो जाएंगी एक्टि हो जाएंगी दोस्तों ये भी आप कर सकते हो एंटी क्लॉक वाइस और प्लॉक वाइस डिरेक्शन में इस एक्सेसाइज को भी आप अपने वार्णॉप में आड़ कर सकते हो वार्णॉट करने से पहले और वार्णॉट करने के बाद शोल्डर की स्ट्रेचिंग दोस्तों जरूर करें इससे मसल आपके रिलेक्स हो जाएंगे इंजिरे की चैंस से दोस्तों कम हो जाएंगे तो स्ट्रेचिंग जरूर करें तो हमारी फर्स एक्सेजाज है शोल्डर प्रेस शोल्डर प्रेस मारते समय बैंड आपको पेरों के नीचे रखना है और प्रॉपर ग्रिप पकड़कर बैंड के हैंडल को उपर की तरब प्रेस करना है तो हमारी सेकंड एक्सेजाज है साइट लेक्टर राइसेस इस एक्सेज से हमारा शोल्डर का मिडल डियर मसल यह वह अच्छे से ट्रेन होगा कर दो हमारा शोल्डर का मिडल यह वह अच्छे से एक्सेजाज है दोस्तों इस एक्सेज में हम हमरे बैंड को शोल्डर की लेवल तक उठाइए आपका वर्काउट और भी चैलेंजिंग और एक्स्प्लूजिव हो जाएगा और आपको वर्काउट करने में और मज़ा आएगा प्राइएगा इस exercise में हम अपने arms को अपने chest की लिवर तक push करें फिर आप अपने starting position पर जाए दोस्तो यह हमारी last exercise है इसमें हम हमारे shoulder को up-down move करें दोस्तो यह exercise में हम अपने arms को सिधा रखिए और जो हमारे shoulder है उससे आप ऊपर की तरफ अपने shoulder को प्रेस करें कि इस वीडियो पास पनाए तो लाइक जरूर कीजिए और इस ते फिट्नेस लेटेट इस के लिए और फिट्नेस चानल को सब्सक्राब जरूर कीजिए और सलों सर मिलते है नेक्ष वाटकाट विश्टेशन में